हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है MY KC POINT में। फ्रेंड्स, आज है 11 दिसंबर और आज 11 दिसंबर से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट current affairs के क्वेश्चंस बनेंगे उन सभी को इसमें डिस्कस करेंगे। साथ ही इससे रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट फैक्ट हो सकते हैं उस फैक्ट्स को भी देखेंगे। तो पहला प्रश्न है, अंतर्राष्ट्रीय भ्रष्टाचार निरोध दिवस कब मनाया गया है? तो इसका हमारा राइट आंसर है बी, 9 दिसंबर को हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय भ्रष्टाचार निरोध दिवस को मनाया गया है। भ्रष्टाचार सबसे जटिल सामाजिक, राजनीतिक और आर्थिक घटनाओं में से एक है जिसने दुनिया के सभी देशों को प्रभावित किया है। इस दिवस को मनाने का उद्देश्य लोगों को भ्रष्टाचार के प्रति जागरूक करना है। नेक्स्ट प्रश्न है, जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक 2021 में भारत कौन से स्थान पर रहा है? इसका हमारा राइट आंसर है डी, 10वें स्थान पर रहा है। यह रैंकिंग ग्रीन हाउस गैस उत्सर्जन, नवीकरणीय ऊर्जा, ऊर्जा उपयोग तथा जलवायु नीति के आधार पर जारी की गई है। कोई भी देश इस सूचकांक में समग्र रूप से सभी सूचकांक श्रेणियों में उत्कृष्ट प्रदर्शन नहीं कर पाया है, इसलिए पहले 3 स्थान रिक्त रहे हैं। तो 3 स्थान तो रिक्त हैं, लेकिन 4 नंबर स्थान पर है स्वीडन, 5 नंबर पर ब्रिटेन है और 6 नंबर पर डेनमार्क है और 10 नंबर पर भारत है। भारत देश जो है यह 10 नंबर पर है। इसको जारी कौन करता है? तो जर्मन वॉच न्यू क्लाइमेट इंस्टीट्यूट और क्लाइमेट एक्शन नेटवर्क द्वारा इस रिपोर्ट को जारी किया जाता है। नेक्स्ट प्रश्न है, अमेरिका के पहले अश्वेत रक्षा सचिव कौन बने हैं? इसका हमारा राइट आंसर है D, Lloyd Austin. Lloyd Austin अश्वेत रक्षा सचिव बने हुए हैं। कहाँ के? तो अमेरिका के। बात किया गया इसमें अमेरिका की, तो अमेरिका उत्तरी अमेरिका महाद्वीप में स्थित है और संयुक्त राज्य अमेरिका की राजधानी है वाशिंगटन डीसी। करेंसी है अमेरिकी डॉलर और यहाँ के राष्ट्रपति अभी डोनाल्ड ट्रंप है। 2021 से जो बाइडेन होंगे। अमेरिका की स्पेस एजेंसी का नाम नासा है, जिसका मुख्यालय वाशिंगटन डीसी में है। अमेरिका की राजधानी वाशिंगटन डीसी पोटोमेक नदी के किनारे स्थित है। अमेरिका की संसद का नाम कांग्रेस है और मिसौरी नदी यूएसए की सबसे लंबी नदी है। नेक्स्ट प्रश्न है, केंद्र सरकार ने किन दो राज्यों में दो नए चिड़ियाघर को मान्यता प्रदान की है? इसका हमारा राइट आंसर है ए, उत्तर प्रदेश और बिहार में दो नए चिड़ियाघर की मान्यता दी गई है। बिहार के नालंदा में स्थित राजगीर चिड़ियाघर सफारी और उत्तर प्रदेश के गोरखपुर में स्थित शहीद अशफाक उल्लाह खान प्राणी उद्यान को मान्यता प्रदान की गई है। प्रकाश जावड़ेकर हमारे देश के केंद्रीय पर्यावरण, वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्री हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, स्वदेशी टैंक अर्जुन मार्ग ए का सफल परीक्षण हुआ है, इस टैंक को किसने बनाया है? तो इसका हमारा राइट आंसर है ए, डीआरडीओ के द्वारा बनाया गया है। इसमें बात किया गया है डीआरडीओ की, तो डीआरडीओ का फुल फॉर्म होता है defence research and development organisation. और चीन के साथ बढ़ते तनाव के कारण भारतीय सेना और डीआरडीओ ने संयुक्त रूप से राजस्थान में पोखरण फील्ड फायरिंग रेंज से देश में निर्मित उन्नत युद्ध टैंक अर्जुन ए का सफल परीक्षण किया है। और इसकी स्थापना, किसकी स्थापना? तो डीआरडीओ की स्थापना उन्नीस सौ अंठावन ईस्वी में हुई थी। इसके मुख्यालय है नई दिल्ली और इसके अध्यक्ष हैं जी सतीश रेड्डी। नेक्स्ट प्रश्न है, खाद्य तेल ब्रांड तिरुपति के नए ब्रांड एम्बेसडर कौन बने हैं? इसका हमारा राइट आंसर है बी करीना कपूर। हाल ही में खाद्य तेल ब्रांड तिरुपति के नए ब्रांड एम्बेसडर बने हैं। करीना कपूर भारतीय अभिनेत्री हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, भारत सरकार ने कोरोना वैक्सीन रजिस्ट्रेशन के लिए किस ऐप का निर्माण किया है? तो इसका हमारा राइट आंसर है ए सीओविन नाम की एक ऐप को लॉन्च किया गया है, जिसमें भारत सरकार ने कोरोना वैक्सीन रजिस्ट्रेशन के लिए इस ऐप का निर्माण की है। कोरोना वायरस की शुरुआत चीन देश के वुहान शहर से हुई थी और वुहान से फैले कोरोना वायरस से होने वाली बीमारी कोविड नाइन्टीन नाम दिया गया। नेक्स्ट प्रश्न है, यूरोपीय फुटबॉल लीग में गोल करने वाली पहली भारतीय महिला फुटबॉलर कौन बनी है? इसका हमारा राइट आंसर है बी बाला देवी यूरोपीय फुटबॉल लीग में गोल करने वाली पहली भारतीय महिला फुटबॉलर बनी है। Bala Devi professional football league में गोल दागने वाली पहली भारतीय महिला फुटबॉलर बन गई है। रेंजर्स एफसी की तरफ से खेलते हुए बाला देवी ने मदरवेल एफसी के खिलाफ यूरोप की फुटबॉल लीग में गोल करके यह उपलब्धि हासिल की है। नेक्स्ट प्रश्न है, मध्य प्रदेश के किन दो शहरों को यूनेस्को द्वारा विश्व विरासत शहर की सूची में शामिल किया गया है? इसका हमारा राइट आंसर है ए ग्वालियर और ओरछा को शामिल किया गया है। मध्य प्रदेश के ग्वालियर और ओरछा शहर को यूनेस्को की विश्व विरासत सूची में हासिल किया गया है। ओरछा शहर महलों और मंदिरों के लिए प्रसिद्ध है और सोलहवीं शताब्दी में बुंदेला साम्राज्य की राजधानी थी। ग्वालियर शहर भी मंदिरों और महलों के लिए काफ़ी प्रसिद्ध है। नेक्स्ट प्रश्न है, भारतीय मूल के राज चौहान को किस देश में ब्रिटिश कोलंबिया विधानसभा का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है? इसका हमारा राइट आंसर है डी कनाडा। कनाडा में भारतीय मूल के राज चौहान को ब्रिटिश कोलंबिया विधानसभा का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। बात किया गया इसमें कनाडा की, तो कनाडा उत्तर अमेरिका महाद्वीप में स्थित है। इसकी राजधानी है ओटावा। इसकी करेंसी है कैनेडियन डॉलर। और नेक्स्ट प्रश्न है, फोर्ब्स द्वारा जारी विश्व की 100 सबसे ताकतवर महिलाओं में शामिल हुई निर्मला सीतारमन कौन से स्थान पर रही है? तो इसका हमारा राइट आंसर है बी, इकतालीसवें स्थान पर रही है। इसमें टॉप थ्री महिलाएं जो हैं वह एक नंबर पर है एंजेला मर्केल और दो नंबर पर है यूरोपीय सेंट्रल बैंक की प्रमुख क्रिस्टीन लेगाई और तीन नंबर पर अमेरिका की उपराष्ट्रपति कमला हैरिस हैं। इसमें बात किया गया है फोर्ब्स की, तो फोर्ब्स इकोपोरेट अमेरिका की प्रकाशन एवं मीडिया कंपनी है और इसकी स्थापना 15 सितंबर 1917 ईस्वी में ही हुई थी। इसकी मुख्यालय है न्यूयॉर्क। नेक्स्ट प्रश्न है, कैफे कॉफी डे कंपनी की नए सीईओ कौन बनी है? इसका हमारा राइट आंसर है ए, मालविका हेगड़े को कैफे हॉकी डे कंपनी की नई सीईओ बनाया गया है। इसमें कैफे कॉफी डे कंपनी की बात की गई है, तो कैफे कॉफी डे एक ड्रिंक कंपनी है। इस कंपनी की स्थापना उन्नीस सौ तिरानवे ईस्वी में हुई थी। इसकी मुख्यालय है बेंगलुरु कर्नाटक में और इसके अध्यक्ष हैं एस बी रंगनाथ। इसके संस्थापक बीजी सिद्धांत हैं। इसके सीईओ मालविका हेगड़े हैं। अब इसमें 10 दिसंबर के मैं जो current affairs के क्वेश्चंस का डिस्कस किए थे उस क्वेश्चंस को सिर्फ इसमें एमसीक्यू के तरह सिर्फ रिवीजन करेंगे। तो पहला प्रश्न है, द पेयर पुस्तक लॉन्च हुई है, यह पुस्तक किसने लिखी है? यदि इसका आंसर आपको पता हो तो आप कमेंट बॉक्स में अवश्य बताने का कोशिश करेंगे। ऐसे मैं भी इसका आंसर बताते चल रहा हूँ। इसका हमारा राइट आंसर है ए। नेक्स्ट प्रश्न है, किसने साखिर ग्रैंड प्रिक्स 2020 जीती है? तो इसका आंसर बताने की कोशिश करेंगे जल्द से जल्द। तो इसका हमारा आंसर उस दिन बताए थे डी, सर्जियो पेरेज को साखिर ग्रैंड प्रिक्स 2020 जीती हुई है। नेक्स्ट प्रश्न है, किस देश ने पृथ्वी अवलोकन उपग्रह गाओफेन 14 को लॉन्च किया है? इसका हमारा राइट आंसर है ए, चीन। चीन देश ने इस पृथ्वी अवलोकन उपग्रह को लॉन्च किया है। नेक्स्ट प्रश्न है, तारा ब्रांड ट्रस्ट रिपोर्ट के अनुसार सबसे विश्वसनीय ब्रांड में कौन सा ब्रांड शीर्ष पर रहा है? तो इसका हमारा राइट आंसर है A, Dell company. Dell company सबसे विश्वसनीय ब्रांड में एक नंबर स्थान पर रहा है, जो कि मैं उस दिन भी यही आंसर बताया था। तो फ्रेंड्स, यदि आपको आंसर इसका पता हो तो आप कमेंट बॉक्स में अवश्य बताने का कोशिश करेंगे। आइए देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न, किस राज्य की सरकार ने मेरा कोविंद केंद्र ऐप को लॉन्च किया है? तो इसका हमारा राइट आंसर है डी, उत्तर प्रदेश की राज्य सरकार ने मेरा कोविड एक कोविड है ऐप को लॉन्च किया है, तो इसका हमारा राइट आंसर है उत्तर प्रदेश। नेक्स्ट प्रश्न है, दुनिया के सबसे ऊंचे पर्वत माउंट एवरेस्ट की नई ऊंचाई कितनी मापी गई है? तो इसका हमारा राइट आंसर है ए आठ हजार आठ सौ अड़तालीस दशमलव एट सिक्स मीटर मापी गई है। पहले इसकी जो लंबाई थी वह 8848 मीटर ही थी, लेकिन अभी हाल ही में 0.86 इतने की बढ़ोतरी हो गई है। नेक्स्ट प्रश्न है, भारतीय मूल के किस व्यक्ति को डब्ल्यू एच ओ फाउंडेशन का नया सीईओ नियुक्त किया गया है? इसका हमारा राइट आंसर है ए अनिल सोनी को भारतीय मूल के एक व्यक्ति हैं जिन्हें डब्ल्यू एच ओ फाउंडेशन का नया सीईओ बनाया गया है। नेक्स्ट प्रश्न है, ब्रिटेन में फाइजर कोविड नाइन्टीन वैक्सीन का टीका लगाने वाले भारतीय मूल के पहले व्यक्ति कौन बने हैं? इसका हमारा राइट आंसर है B Hari Shukla. Hari Shukla Pfizer COVID nineteen vaccine का टीका लगवाने वाले भारतीय मूल के पहले व्यक्ति बन गए हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, मानवता के प्रणेता महर्षि अरविंद पुस्तक लॉन्च हुई है, यह पुस्तक किसने लिखी है? इसका हमारा राइट आंसर है ए रमेश पोखरियाल निशंक के द्वारा इस पुस्तक को लिखी गई है। नेक्स्ट प्रश्न है, बी डी गुप्ता को किस राज्य का मुख्य सूचना आयुक्त नियुक्त किया गया है? तो इसका हमारा राइट आंसर है डी राजस्थान। राजस्थान राज्य में डीबी गुप्ता को मुख्य सूचना आयुक्त नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट प्रश्न है, किस बैंक ने आई मोबाइल पे ऐप को लॉन्च किया है? तो इसका हमारा राइट आंसर है ए आईसीआईसीआई बैंक के द्वारा आई मोबाइल पे ऐप को लॉन्च किया गया है। नेक्स्ट प्रश्न है, एसआईडीबीआई बैंक के नए चेयरमैन और एमडी कौन बने हैं? तो इसका हमारा राइट आंसर है B S Raman. S Raman SIDBI bank के नए चेयरमैन और एमडी बने हैं। तो फ्रेंड्स, यदि वीडियो आपको पसंद आ रही हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।